यूट्यूब चैनल तो आज मैं आ गई हूँ फिर से एक नए केक के डिज़ाइन के साथ और आज वाला जो केक है, ये भी मुझे अर्जेंट Order था और Order मुझे खुद के मेरे पापा ने दिया था। तो उनके एक Friend का Birthday था और मुझे पापा ने थोड़े टाइम पहले ही मतलब अराउंड तीन घंटे पहले बोला कि मुझे भी अगर एक पॉसिबल है छोटा केक अगर बना दो तो क्योंकि मेरे ऑलरेडी ऑर्डर्स थे तो उन्होंने देखा कि मेरे पास टाइम नहीं है, लेकिन उन्होंने कहा कि मुझे एक अगर हो सकता है पॉसिबल तो एक Friend के लिए एक छोटा सा केक बना दो। तो बहुत सिंपल सा केक है। ऑलरेडी मैंने इस केक का डिज़ाइन आप सबके साथ पहले भी शेयर किया है और तब क्वांटिटी में भी अलग हो सकती है और डिज़ाइंस जो हैं सेम है बट कलर कॉम्बिनेशन हर बार मैं अगर सेम केक बनाती हूँ तो थोड़ा डिफरेंट करती हूँ। तो यहाँ पे ये जो केक है हम हाफ़ के जी का बना रहे हैं और साथ में जो केक है हमारा, इसे हम ऑरेंज Flavour के साथ कवर करेंगे। तो जैसे वन बाय वन कटिंग करते हैं हम ब्रेड नाइफ़ के साथ, वैसे हम केक की जो है कटिंग करेंगे और केक को अच्छे से ठंडा होने के बाद ही हम डिमोल्ड करते हैं और कटिंग करते हैं। बाकी का जो प्रोसेस हम सेम करते हैं। बाकी मेरे चैनल पे और भी बहुत सारी वीडियोस है, जो भी मेरे चैनल पे फ़र्स्ट टाइम आप विजिट कर रहे हो, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है, लगता है कि कुछ इन्फॉर्मेटिव है मेरी वीडियोस को देख के और बहुत अच्छे अच्छे अगर आपको टिप्स और ट्रिक्स जो हैं वो अगर जानने को मिलते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल फ्री है, तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो चैनल को। और भी बहुत सारी वीडियोज़ हैं मेरे चैनल पे जो आप देख सकते हो, जिसमें बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइंस मैंने अपने साइट से आप सबके लिए शेयर किए हैं, तो वो भी चेकआउट कर सकते हो। तो यहाँ पे जो है अब हम कर रहे हैं इसकी आइसिंग। क्रीम को अच्छे से हमने विप्ड कर लिया था। कौन सी क्रीम यूज़ करती हूँ, किस तरीके से विप्ड करती हूँ, इसकी भी जो है पूरी वीडियो मेरे चैनल पे, आप वो भी जाके चेकआउट कर सकते हो। और आप सबके कमेंट्स आ रहे हैं कि हमें जो है आप चॉकलेट स्पॉन्ज भी जो होममेड प्रीमिक्स के साथ वो भी बनाना सिखाओ, तो मैं जल्दी लेके आऊँगी। और साथ में अब जो अपकमिंग मेरे केक के ऑर्डर्स है उसमें कुछ फॉन्डेंट डेकोरेशन है, जो फॉन्डेंट डेकोरेशन आप सबके साथ मैं शेयर करूँगी। जो मैं आइसिंग पार्ट आप सबको दिखाती हूँ वो भी दिखाऊंगी और साथ में जो फॉन्डेंट वर्क है वो भी थोड़ा बहुत आप सबके साथ मैं शेयर करने की कोशिश करूँगी, क्योंकि कुछ ना कुछ डिफरेंट डिफरेंट जो है वो फॉन्डेंट वर्क्स आते ही हैं केक के डेकोरेशन के लिए, जो बहुत सिंपल होते हैं और मुझे पता होता है कि फॉन्डेंट कटर्स के साथ हमें ये आराम से हम बना सकते हैं। वो मैं नहीं दिखाती हूँ क्योंकि वो ईजिली कटर्स अवेलेबल होते हैं, तो आप उनके साथ बना सकते हो। बट जो हैंड टू हैंड प्रैक्टिस होती है, जो हाथों के साथ हम बनाते हैं बिना मोल्ड के, तो वो सारी चीज़ें मैं कोशिश करूँगी कि आपको दिखाऊँ। और भी काफ़ी सारी पुरानी वीडियोस में मेरी बहुत सारे हैं जिसमें मैंने फॉन्डेंट वर्क भी आप सबको दिखाया, तो आप वो भी जाके देख सकते हो, जिसमें मैंने जंगल थीम में भी किस तरीके से एनिमल्स बनाए हैं फॉन्डेंट के, आप वो भी देख सकते हो। बाकी वन बाई वन जैसे हम लेयरिंग करते हैं वैसे हम लेयरिंग करेंगे और हमारे पास जो क्रश है माला कंपनी का, हम वो यूज़ करेंगे। आप चाहो तो फ्रूट फीलिंग भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मेक श्योर कि अगर आप फ्रूट फीलिंग यूज़ कर रहे हो तो फ्रूट फीलिंग का जो प्राइस है वो थोड़ा ज़्यादा होता है। तो कभी भी अगर आप केक में ब्लूबेरी, स्ट्रॉबेरी या पाइनएप्पल या फिर ऑरेंज का कोई भी फ्रूट फीलिंग यूज़ करते हो तो केक का प्राइस थोड़ा ज़्यादा लीजिएगा, लेकिन क्रशेस के अगर हो तो प्राइस आप थोड़ा कम कर सकते हो, क्योंकि फ्रूट फीलिंग का प्राइस जो है वो हमेशा थोड़ा ज़्यादा होता है।
तो बस पूरी लेयरिंग हम इस तरीके से करेंगे, जो प्रोसेस है उसको रिपीट करते जाएंगे। और जैसे मैं हमेशा कहती हूँ कि जो डाउट्स होते हैं आपके पूछा करिए कमेंट सेक्शन आप सबके लिए ओपन है। जितनी कोशिश होगी मैं वीडियो के थ्रू भी कुछ चीज़ें एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगी और जो कुछ चीज़ें हैं वो मैं आपके कमेंट में भी रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगी। और कोशिश कर रही हूँ कि रेगुलर आऊँ और अभी एक दो महीने से मैं रेगुलर आने की कोशिश कर रही हूँ, रेगुलर आ रही हूँ। और जिस दिन मैं लॉन्ग वीडियो अपलोड नहीं कर पाऊँगी उस दिन आपके लिए एक अच्छी सी शॉर्ट वीडियो ज़रूर अपलोड करूँगी ताकि आप सबके साथ मेरा कनेक्शन बना रहे और स्किप ना हो कोई भी चीज़ें, क्योंकि पहले के टाइम में मैंने बहुत सारी गैपिंग ली अपनी वीडियोस में जिसमें आप सबने काफ़ी वेट किया है और मैं रेगुलर नहीं आ पाई। कुछ आउट ऑफ स्टेशन चली गई थी, कुछ फैमिली हेल्थ इश्यूज़ हो गए थे, जैसी मेरे लास्ट ईयर बुआ की डेथ को लेके, तो बहुत सारी चीज़ें हो गई थी, तो उसकी वजह से मैं रेगुलर नहीं आप सबके साथ चीज़ें शेयर कर पाई। तो अभी मैं सोच रही हूँ सारी चीज़ें रेगुलर कर पाऊँ, इसलिए रेगुलर ही आप सबके साथ कनेक्ट होने की पूरी कोशिश कर रही हूँ। अभी तक मैंने कोई भी अपना लाइव सेशन नहीं किया है, जैसे कि आपने कहा कि आप लाइव सेशन मत करो, काफ़ी लंबा जाता है, लेकिन इन फ्यूचर अगर आपको कभी भी लगेगा कि आपको एक लाइव सेशन की ज़रूरत है जिसमें कुछ चीज़ें आप सबके साथ एक्सप्लेन हो, तो मैं डेफिनेटली करने की पूरी कोशिश करूँगी। बाकी जैसे जैसे आपकी जो भी रिक्वेस्ट होगी या फिर जो आप देखना चाहते हो तो ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, ताकि उस चीज़ को लेके मैं भी आप सबके साथ कुछ चीज़ें शेयर कर पाऊँ और मेरा भी एक्सपीरियंस हो, साथ में आपका भी एक्सपीरियंस हो। तो लेयरिंग हमने कर ली अच्छे से और यहाँ सरफेस पे भी अच्छे से हमने क्रीम लगा के यहाँ पे जितनी भी एक्स्ट्रा क्रीम है सबको अच्छे से हम यहाँ पे पूरा स्क्रैपर के साथ क्लीन कर लेंगे। और जो भी टॉप सरफेस है सारी चीज़ें सबको एकदम अच्छे से हम जैसे एकदम इवन करते हैं वैसे ही हम करेंगे। और इस केक को थोड़ा सा मैं ठंडा होने के लिए फ्रिज में रखूँगी क्योंकि ज़्यादा देर नहीं हुआ था इसे। केक स्पॉन्ज ठंडा हुआ, इसकी कटिंग की और मैंने आइसिंग करना स्टार्ट कर दी। तो इसे पंद्रह बीस मिनट मैंने फ्रिज में रखा था और फ्रिज में रखने के बाद ये मैं अब आइसिंग पार्ट यहाँ पे इसका फिर से स्टार्ट कर रही हूँ। ऐसे ही मैंने क्रम कोट करके इसे फ्रिज में रख दिया था पंद्रह से बीस मिनट तक। उसके बाद इसे मैंने निकाला और फिर से यहाँ पे जो है केक की मैं अच्छे से आइसिंग करी। और यहाँ पे ये रात का शूट है, जैसे कि मैंने कहा कि मेरे पापा ने मुझे अर्जेंट कहा था तो शाम का टाइम था, तो इसलिए ये लास्ट लॉट ही था जो मैं केक का बना रही थी। तो शाम का टाइम है और बस इस केक को बना के मैं फ्रिज में नहीं रखूँगी। इस केक को बना के पाँच दस मिनट जो रखूँगी थोड़ा सा रेस्ट के लिए, बस उससे ज़्यादा मैं फ्रिज में नहीं रखूँगी। और केक जो है वो मैं दे दूँगी पापा को ताकि अपने Friend के पास ले जाए। तो को मैं ज़्यादा टाइम फ्रिज में नहीं रखूँगी, बस पंद्रह बीस मिनट जो रेस्टिंग के लिए टाइम दूँगी उतना ही मैं यहाँ पे दूँगी। अच्छे से साइड वाली एजेस को पूरा हम क्लीन करेंगे, जैसे कि हम हमेशा करते हैं अपने केक्स पे, अच्छे से हम करेंगे ताकि कोई भी ब्रेड क्रम्स ना दिखे। और ऊपर की जो हमारी टॉप सरफेस है उस पर भी हम अच्छे से स्विल्स के डिज़ाइन बना लेंगे ताकि वो भी दिखने में काफ़ी अच्छे लगे। तो स्क्रैपर के साथ सारी चीज़ों को अच्छे से क्लीन करेंगे अनटिल हम सेटिस्फाइड नहीं हो जाते कि क्रीम जो है हमारी एकदम अच्छे से लगी है। और केक को अगर आप ऐसे थोड़ा ठंडा करने के बाद करोगे ना तो आपकी क्रीम और अच्छे से लगती है। तो जो भी नए बिगनर्स है ना जिनसे फिनिशिंग नहीं होती, तो आप एक काम किया करो, पहले केक को अच्छे से थोड़ा सा क्रीम लगा के क्रम कोट करके ना फ्रिज में रख दिया करो। पंद्रह बीस मिनट उसको रेस्ट होने दो और जब केक की थोड़ी सी ब्रेड क्रम्स जो है ना वो थोड़ी सी ठंडी हो जाती है ना, चिल्ड हो जाती है, उसके बाद उसे निकाल के ना क्रीम के साथ, जैसे मैंने अभी स्टार्ट किया फिर से आइसिंग करना, आप वैसे करो, उससे क्रीम भी बहुत अच्छे से लग जाती है और आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है स्क्रैपर के साथ या पैलेट नाइफ़ के साथ जो साइड वाली एजेस है ना उसे क्लीन करने में। आप एक बार ये करके देखना, होपफुली ये वर्क भी करेगा और आपको काफ़ी हेल्प भी होगी और आपका जो काम है वो भी थोड़ा जल्दी हो जाएगा। मैं ऐसे जल्दी करती नहीं हूँ क्योंकि मुझे प्रैक्टिस हो चुकी है, लेकिन जैसे आप न्यू बिगनर्स हो ना तो आप इस चीज़ को कर सकते हो, आपको काफ़ी हेल्प होगी। क्योंकि कई बार बहुत सारे जब ऑर्डर्स हो जाते हैं तो मैं ऐसे ही करती हूँ कि थोड़ी देर क्रम कोट करके रख दिया फ्रिज में, तो उससे क्या होता है ना काफ़ी फटाफट आपकी आइसिंग हो जाती है। तो यहाँ पे स्विल्स के डिज़ाइन हम बना लेंगे, सारी चीज़ें हमने कर ली है। स्विल्स के डिज़ाइन आप देख लो जिस तरीके से मैं बनाती हूँ, बहुत ही सिंपल तरीका है। बस सेंटर में आपको पैलेट नाइफ़ को रखना है और एकदम जेंटली जो है आपको टर्न टेबल को घुमाते रहना है, खुद ब खुद डिज़ाइंस जो है वो बन जाएंगे। यहाँ पे मैंने नोज़ल ले ली, एक मैंने मैजेंटा कलर यहाँ पे यूज़ किया है और एक मैंने येलो कलर। तो इस तरीके के हम डिज़ाइन बना लेंगे। और जिन्होंने भी ये केक डिज़ाइन ऑलरेडी पहले देखा है उन्हें पता है मैं कौन सा डिज़ाइन बना रही हूँ, लेकिन हर बार कलर कॉम्बिनेशन जैसे मैंने कहा मैं डिफरेंट करती हूँ, कई बार सेम होता है, कई बार यानी कि एक ही कलर के साथ कई बार करती हूँ और कई बार अलग-अलग कलर के साथ करती हूँ। तो आज वाला जो कलर है ये भी बिल्कुल डिफरेंट है। यहाँ पे मैंने पिंक और साथ में येलो कलर का कॉम्बिनेशन रखा है और साथ में ग्रीन कलर के हम लीव्स बनाएंगे। और सिंपल केक था और मुझे अर्जेंट था और कैसा बनाऊँ मुझे समझ में नहीं आ रहा था, तो ये डिज़ाइन मुझे इजी लगा और जल्दी चाहिए था पापा को, तो इसलिए मैंने उसके हिसाब से ये सिंपल सा केक बनाया था। बाकी इसकी प्राइसिंग कुछ भी मैंने नहीं ली थी। आप अपने हिसाब से ऐसे केक्स को 400 में, हाफ़ के जी केक है, 400 में आराम से सेल कर सकते हो। ज़्यादा कॉस्टली इसे सेल करने की ज़रूरत नहीं है। हाफ़ के जी का केक है और सिंपल फ्लेवर्स हैं, साथ में सेल्फ पिकअप केक ही अगर होगा तो आप 400 में कर सकते हो। और अगर किसी को केक देना है तो फिर आप उसके डिलीवरी चार्जेस जो है वो आप ऐड कर सकते हो। बाकी 400 चार्जेस इसके काफ़ी है क्योंकि सिंपल सा केक है, सिंपल डिज़ाइंस के साथ, बहुत ज़्यादा क्रीमी केक भी नहीं है ये। तो इस तरीके से फ्लावर्स हमने बना लिए और यहाँ पे हम बना रहे हैं लीव्स। लीव्स जो है थोड़ा सा लाइट शेड कलर हो गया था मेरे से, क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास ग्रीन कलर था ही, तो मैंने थोड़ा सा लाइट ही इसे रखा। आप चाहो तो डार्क शेड का भी कर सकते हो। तो फटाफट जो भी हमें लगा, जैसा डिज़ाइन मुझे लगा कि आप सबके साथ शेयर करना चाहिए, क्योंकि हर बार सेम केक तो रिपीट हो भी जाते हैं, बट ज़रूरी नहीं होता है कि हर बार सेम केक पे सेम डिज़ाइन सेम लुक आए, क्योंकि उसकी हाइट क्वांटिटी सारी चीज़ें चेंज हो जाती हैं। तो ये हमारे केक की ओवरऑल लुक है। कुछ यहाँ पे मैंने स्प्रिंकल्स ऐड किए हैं, क्योंकि पहले वाले ऐसे जो डिज़ाइन बनाए थे ना उसमें मैंने स्प्रिंकल्स ये ऐड नहीं किए थे, तो इसलिए इस बार मैंने ये स्प्रिंकल्स भी ऐड कर लिए। बाकी I hope कि आज का आपको केक आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आएगा तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा, ऐसे ही मोटिवेट करती जाएगा जैसे आप हमेशा करते हो। Thanks for watching.